हेलो जी, राम राम जी, lalita Churu vlogs में हार्दिक अभिनंदन, मोस्ट वेलकम मेरे सभी भाई बहनों का। अभी हम आ गए हैं Gangasr गांव में। Gangasr गांव में Rai Mata ji का बहुत ही शानदार अद्भुत दृश्य और मेला लगता है। तो ये देखो आगे मैं चल रही हूँ और साथ में मेरी बेटियाँ चल रही हैं और धनेश जी मेरे हस्बैंड वीडियो बना रहे हैं। तो ये बहुत ही शानदार अच्छा दृश्य है। यहाँ पे देखो किसी व्यक्ति ने शराब ज़्यादा पी ली है तो यहाँ पे लेटा हुआ है धरती माता की गोद में। तो अब आप वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, पूरी वीडियो को देखते रहना। मैं हमारे साथ साथ आपको भी Rai Mata के दर्शन कराने वाली हूँ। सभी जो लोग हैं वो अपनी अपनी दुकानें भी लगा रखी है। हम सुबह सुबह आ गए थे तो कुछ लोगों ने तो दुकान लगा ली है, कुछ ने हटा दी है, क्योंकि मेला तीन दिन लगता है तो हम तीसरे दिन आए हैं। तो मैं आपको हमारे साथ साथ बहुत ही शानदार माता रानी के दर्शन कराने वाली हूँ। बहुत ही अद्भुत खिलौने और रोचक सीन दिखाने वाली हूँ मेले के। तो जो लोग भाई बहन भैया इस बार नहीं आ पाए तो वो अगली बार ज़रूर आएंगे और इनका भी मैं पूरा हा मानस बना दूंगी। जो भाई बहन नहीं आ पाए हैं, इतना शानदार मेला दिखाऊंगी मैं आपको कि आपका ज़रूर मन करेगा। ये देखो यहाँ पे विभिन्न प्रकार के प्रसाद की शॉप लगी हुई है। ये बच्चों के खिलौने हैं और ये फालूदा। यहाँ पे भी खाने पीने की, ये देखो मेरे हस्बैंड के स्टूडेंट आ गए हैं जो पहले इन्होंने पढ़ाया था इनको कॉलेज में और बीएड के टाइम। तो ये देखो चरण स्पर्श किए हैं इन्होंने। अभी आदर्श होते हैं गुरु इसलिए, और संस्कारी बच्चे होते हैं वो कभी अपने गुरु को भूलते नहीं हैं। ये यहाँ पे प्रसाद की दुकान है। ये भाई अपनी छोटी दुकान लगाता है भाई प्रसाद की, तो ये घूम घूम के प्रसाद बेचता है। तो ये यहाँ पे देखो घोड़े, जो ददरियों में बहुत ज़्यादा घोड़े मिलते हैं, आ, गोगा मेड़ी का मेला लगता है तब। और ये देखो डीजे की दुकान, जो बच्चों का एक स्पेशल खिलौना बना हुआ है भाई, सब बच्चों के पास बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। छोटे छोटे डीजे बहुत ही अच्छी वॉइस में ये बजाए जाते हैं। तो ये बच्चों के डीजे की दुकान है भाई। और ये देखो घोड़े, और ये मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे देखो इधर ये नाम लिखवा के भाई चाबी छल्ला भी बनवा सकते हैं, ब्रासलेट भी बनवा सकते हैं। तो ये यहाँ पे नाम लिखाया जाता है। ये मोती जैसे हैं, इन पे सब ए बी सी डी ऐसे लिखा हुआ है। तो अपना नाम लिखवा के कुछ लोग ब्रासलेट बनाते हैं। ये भी छोटे छोटे डीजे हैं। और आगे आगे आप देखते रहो कितना शानदार मेला बनने वाला है। माँ बेटी आगे आगे चल रहे हैं। यहाँ पे फ्रूट्स की दुकान है भाई, कुछ लोग जो व्रत करते हैं कुछ फ्रूट्स खाते हैं भाई, कुछ लिक्विड खाते हैं, कुछ मिठाइयाँ खाते हैं, कुछ चटपटा खाते हैं। तो सब प्रकार की खाने की दुकानें हैं यहाँ पे। कोई अपनी इच्छा अनुसार सब चीज़ें खा सकता है। और मैं बहुत ही शानदार मेले का दृश्य दिखाने वाली हूँ आपको। माता रानी का ज़रूर आप दर्शन करना हमारे साथ साथ।
आगे आगे भैया आप बिल्कुल भी स्किप मत करना, पूरा मेला देखना। हमारे साथ साथ मेले में बहुत इंजॉय होता है। पहले लोग मेले में प्यार मोहब्बत से जाते भी रिश्तेदार आएँगे मेले के, लेकिन आजकल बहुत ही रंग बिरंगा शानदार दृश्य और मेला होता है तो भाई वो यहाँ पे लोग बहुत शॉपिंग करते हैं और बहुत से आसपास के गाँवों के लोग श्रद्धालु आते हैं यहाँ पे। तो हर इंसान के, हर श्रद्धालु के रहने की व्यवस्था भी है यहाँ पे और सभी प्रकार के वस्तुएँ उपलब्ध हो जाती हैं। तो ये देखो, ये किसानों के औज़ार हैं भाई, जेली, गंडासी, दरातली जो भी होते हैं वो कस्सी सब चीज़ें भाई। इस टाइम में लावणी होती है, अनाज जो बोते हैं वो काटते हैं तो भाई जिसके घर में जो उपलब्ध नहीं होता खेत के लिए तो यहाँ मेले में मिल जाता है। यहाँ पे प्लास्टिक आइटम मिले हुए भाई, सौ के चार दे रहा था भाई, बड़े छोटे आइटम सब। ये मेरी भाभी, मेरे भाई, ये भी हमको यहाँ मिल गए थे, ये भी आए हुए थे, हमको पता नहीं था कि भाई हमारे साथ ही आ जाएँगे कि ये। और इधर ये मेरी छोटी बहन और ये इसके हस्बैंड है, ये इसके बेटे हैं, ये भी यहाँ मेरे पीहर आए हुए थे तो ये भी मेले में मिल गए हमको। तो हमने कभी टाइम डिसाइड करके नहीं चले थे कि भाई हम साथ में चलेंगे, लेकिन वहाँ मेले में मिल गए। ये मेरी छोटी सी प्यारी सी भतीजी है। तो ये लोग जो भाभी है, ये ड्यूटी पे थी तो ये पहले दिन आई हुई नहीं थी, इसलिए आज आई हुई थी तो ये आज आई है। ये देखो हमारी फैमिली पोज। <laughs> बहुत अच्छा भाई, देखो फैमिली वाले मिलते हैं, बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे खाने पीने का पंडाल भी लगा हुआ है, जो लोग धर्म के नाम पर दान करते हैं। तो ये जो झुग्गी झोंपड़ी वाले गरीब लोग होते हैं, वो यहाँ पे खाना खाते हैं, भरपेट अच्छी चीज़ें मिल जाती है। तो ये यहाँ पे वो भी दिखाऊँगी मैं आपको। तो आप हमारे साथ ज़रूर माता रानी के दर्शन करना, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना। यहाँ पे देखो विभिन्न प्रकार के चश्मे, कुछ लोगों को चश्मे का भी शौक होता है भाई, तो अपने पसंद के अनुसार यहाँ पे चश्मे भी मिल जाएँगे। और मैंने एक चीज़ देखी थी यहाँ पे मेले में कुछ भी महँगा नहीं था भाई, हर चीज़ एकदम सही रेट पे थी, क्योंकि हम बाज़ार से शॉपिंग करते हैं इसलिए लगभग अंदाज़ा हो जाता है। मेले तो बारह महीने से आते हैं, लेकिन मार्केट तो हम जाते रहते हैं। तो यहाँ पे देखो मैंने ये चीज़ नोट की थी, ये यहाँ पे प्रसाद की दुकान है और हम देखेंगे, हम आपको बता देते हैं कि हम कौन सी दुकान से हमने प्रसाद लिया और क्या प्रसाद लिया भाई। बहुत ही दूरी में ये मेला लगता है। ये देखो विभिन्न प्रकार की मिठाइयाँ हैं, तो हम डिसाइड नहीं कर पाते कि हम प्रसाद के रूप में क्या लें। फिर मैंने एक तो जो परमानेंट माता रानी का प्रसाद होता है मिश्री मेवा, तो वो लिया हमने और आगरे के पेठे लिए भाई, वो मेरे फेवरेट है, इसलिए मैंने मेरी फेवरेट चीज़ माता रानी को भोग में चढ़ाई। और माता रानी का मिश्री मेवा, भूंगड़े, वो जो मखाने, सॉरी भूंगड़े नहीं मखाने और चुटकी और वो जो गुलाब के फूल होते हैं वो डाले हुए हैं, वो वाला प्रसाद हमने लिया है।
ये देखो माता रानी के जस्ट मंदिर है, जस्ट धाम है, उसके जस्ट पास में ये द्वार बना हुआ है, इससे हमें एंटर करना पड़ेगा। जो हमने पहले द्वार दिखाया था वो श्रद्धालुओं के लिए था। भाई अलग अलग तीन द्वार थे इनके तो दो के अंदर से श्रद्धालु आने जाने का था और ये धाम में एंटर करने का सब के लिए था। तो यहाँ पे अच्छे से फ़िल्टर पानी की व्यवस्था थी। भाई ये केन है, भरने इतने से पहले ही भर देते थे। यहाँ पे गाड़ी खड़ी थी, बड़ी टंकी पानी की भरी हुई थी उनके पास। और ये देखो हम तीनों आगे आगे चल रहे हैं। और ये यहाँ पे जो जागरण होता है उनके लिए और जो श्रद्धालु आते हैं उनके लिए छाया के लिए ये टेंट लगाया हुआ था। भाई सब कोई भी धूप में नहीं जाए। और ये यहाँ पे समिति वाले सदस्य बैठे हैं जो भाई दान इकट्ठा करते हैं, जो भी अपनी श्रद्धा से दान देते हैं वो है। और बहुत ही पुलिसकर्मी यहाँ पे एकदम बढ़िया सुरक्षा के साथ मेला लगाया जाता है। भाई सब माता बहनों की रक्षा की जाती है। कोई चोर लुटेरे हैं भाई, हम में से लुटेरे बन जाते हैं, हम में से चोर बन जाते हैं, हम में से श्रद्धालु होते हैं, कोई अलग नहीं होता, लेकिन अपनी अपनी पहचान बना लेते हैं लोग। तो ये देखो हम मंदिर के अंदर जा रहे हैं, सीढ़ियों के द्वारा हम चढ़ चुके हैं। ये देखो यहाँ पे रास्ता बनाया हुआ है, हर प्रकार की व्यवस्था थी यहाँ पे। ये देखो महाराज जी बैठे हैं, जो बहुत बड़े महाराज जी हैं, ये महाराज जी हैं। और ये इधर देखो इनको प्रणाम किया डीके जी ने, यहाँ तक डीके जी हमारे साथ आए थे, वहाँ से फिर निकाल दिया कि भाई ये महिलाओं की लाइन है, इससे नहीं आ सकते, आप इधर से आते आ सकते हो। तो यहाँ तक ये देखो यहाँ पे शिवालय है और यहाँ पे माता रानी की चौकी अलग से बिठा रखी है। ये देखो यहाँ से डीके जी जाएंगे अभी। ये जेवड़े जेवड़ा बांध रखा था, मतलब रस्सी बांध रखी थी, तो हमारी आम भाषा में हम जेवड़ा भी बोल सकते हैं और कुछ लोग रस्सी से समझते हैं, तो मैंने रस्सी और जेवड़ा दोनों बता दिया। तो इसके नीचे से निकल के ये डीके जी लाइन में लग गए हैं। अभी यहाँ पे शिवालय है और ये यहाँ पे नगारा है जो आरती की टाइम बजाया जाता है। माता रानी के दोनों टाइम बहुत ही शानदार आरती गाई जाती है। बहुत ही बढ़िया अद्भुत मंदिर बनाया हुआ है। तो यहाँ पे देखो हम लाइन में लग गए हैं और ये माता रानी का छोटा मंदिर है। और अभी हम मंदिर के जो जस्ट मेन मंदिर है उसके अंदर प्रवेश कर रहे हैं। भाई आप सब भी हमारे साथ साथ अंदर जाना। और जो भाई बहन हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाला हर वीडियो हर नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए और आप भी हमारे साथ साथ पूरे वीडियो का एंजॉय ले सकें। ये देखो यहाँ पे लाइन लग गई है, तो अभी हम लाइन में खड़े हैं। ज़्यादा लंबी लाइन नहीं थी क्योंकि भाई मेला दो दिन पहले लग चुका था, तो बहुत सारे लोग हैं वो मेले में पहले आ चुके थे, तो हम लास्ट में गए हैं और सुबह सुबह चले गए थे हम। तो ये देखो अब माता रानी के दर्शन ही कराने वाली हूँ आपको।
यहाँ पे लोग डीके जी से बातें कर रहे थे, भाई आप न्यूज़ चैनल से हो क्या? तो इन्होंने कहा, नहीं भाई, मेरा यूट्यूब चैनल है। तो प्लीज़ अब आप हमारा सपोर्ट करिए, हमारे यूट्यूब चैनल को बहुत ज़्यादा आगे शेयर करिए अपने दोस्तों में। ये देखो जय हो माता दी, जय माता रानी की। ये है भाई माता रानी का मेन धाम। यहाँ पे श्रद्धालु अपनी इच्छा मांगते हैं और विश पूरी करते हैं। माता रानी सबकी इच्छा पूरी करती है। भाई आप ही जो भाई बहन अपनी इच्छा हो तो माता रानी की से विश मांगना और आपकी विश पूरी हो जाए तो अगली बार इसी टाइम आप ज़रूर माता रानी के मेले में आना, माता रानी का दर्शन करना, प्रसाद चढ़ाना भाई। ये देखो यहाँ पे ये माता रानी को फेरी लगाई जाती है और मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे नारियल बांधे जाते हैं, जिन लोगों की इच्छा होती है वो अपने घर से इच्छा लेके आते हैं और यहाँ पे विश मांग के नारियल बाँध देते हैं। जब उनकी विश पूरी हो जाती है तब आके वो नारियल खोल देते हैं। ये ज़रूरी नहीं भी खुद का ही नारियल हो, किसी भी एक नारियल की गांठ जो नोट हम लगा के छोड़ते हैं वो खोलना चाहिए। तो ये देखो यहाँ पे मैंने भी नारियल बांधा है, मेरी भी विश है। अब मेरी विश पूरी हो जाएगी तो मैं अगली बार ज़रूर मेले में जाऊँगी। ये मैंने यहाँ पे मोड़ी ली थी, नारियल लिया था, चुनरी ली थी और यहाँ पे माता रानी को मैं बाँध रही हूँ। ये लतिका मेरे पास में खड़ी है, विश मांग रही है। काजल को पता नहीं है भाई क्या कर रहे हैं। यहाँ पे काजल मज़े ले रही है, आराम से घूम रही है इधर उधर। ये मैंने नोट लगा दिया है। अब हम यहाँ पे हमारी विश मांग ली है। जब हमारी विश पूरी हो जाएगी तो हम सब जाएँगे वापस माता रानी के दर्शन करने। और अभी यहाँ देखो हम बाहर निकलेंगे। यहाँ पे माता रानी के दरबार के बाहर ही भाई एक दादाजी बैठे हैं, महाराज जी बैठे हैं, वो सबके मोड़ी बाँध रहे हैं और वो जो कार्टून जो दिख रहा है उसमें प्रसाद चढ़ाना होता है। मोड़ी बांधते तब कभी भी खाली हाथ तिलक नहीं निकलाना चाहिए, पंडित से कभी मोड़ी नहीं बंधवानी चाहिए, कुछ ना कुछ दान में देना चाहिए। तो यहाँ पे पैसे दिए जाते थे, थाली में दिए जा रहे हैं, तो हमने भी दे दिए हैं और सबने मोली बंधवा दी है। ये देखो मेरे महाराज जी बाँध रहे हैं मोड़ी, पंडित जी महाराज जी। कभी भी अपने घर में भी अगर हम किसी ननद से, जेठूती से तिलक निकलाए, मोड़ी बंधाए तो खाली हाथ नहीं बंधवाना चाहिए भाई, चाहे दो रुपये दो, पाँच रुपये दो, देने चाहिए। कभी भी ऐसे नहीं। अगर हम किसी सुहागिन हैं और हम सुहागिन हैं और किसी से मेहंदी मंडवा रहे हैं तो मेहंदी भी खाली हाथ नहीं मंडवानी चाहिए, चाहे वो हमारी भाभी क्यों ना हो, भाभी को भी दस पाँच रुपये देने चाहिए। ऐसे सुहागिन महिला को कभी मेहंदी नहीं मंडवानी चाहिए भाई। ये कुछ नियम होते हैं। यहाँ पे काजल को एप्पल मिला है, जो कन्याएँ यहाँ मेले में आए हैं और किसी दान दाता ने सबको एप्पल दिए भाई यहाँ पे। तो काजल और लतिका को दोनों को एप्पल मिले हैं, किसी महिला और लड़कों को नहीं मिल रहे थे, ओनली लड़कियों को। ये देखो श्री राय माता मंदिर Gangasr दरबार में जो कहावत पुरानी इसके पीछे जुड़ी हुई है, वो उस यहाँ पे इसका सीन बनाया हुआ है। Gangasr की राय माता कर दो बड़दों की गाय माता।
तो यहाँ पे बड़द उनको चोर के ले आए थे चोर, और वहाँ पीछे से दौड़ के आ गए थे। वो बलद यहाँ मंदिर में आके छुप गए थे, तो पीछे से चोर आ गए। तो वहाँ पे एक साहूकार था, उसने कहा कि राम माता रानी अगर आपकी कृपा दृष्टि है, आप में शक्ति है, तो इन बलदों की गाय बना दो ताकि चोरों से इनका छुटकारा मिल जाए इनको। तो माता रानी की कृपा दृष्टि से बलदों की गाय बन गई और चोर उनके पीछे पीछे आए। तो उसने देखा कि हमारे तो बलद थे और ये तो यहाँ पे गाय है, तो वो वहाँ पे उनको छोड़ के चले गए। ऐसा माना जाता है भाई, पुरानी पौराणिक कथा है। तो भाई मैं तो यही बात सुनी थी, इसलिए यहाँ पे ये देखो यहाँ पे बनाया हुआ था। ये अब हम आ गए हैं मेले में। मैं आपको मेले का फुल दृश्य दिखाने वाली हूँ, क्या क्या यहाँ पे मिल रहा है, क्या क्या हमने शॉपिंग कर रहे हैं। और ये देखो यहाँ पे बहुत सारी शॉप लगी हुई हैं। हम तो ये सोच रहे कि पहले मैं घूम के देखूँगी भाई क्या क्या है मेले में, क्योंकि हम मार्केट जाते रहते हैं इसलिए वस्तुएँ लाते रहते हैं, तो भाई ज़्यादा इतना नहीं होता मेले के अंदर हम शॉपिंग करें। तो फिर भी गुड़िया बोल रही थी कि मम्मी हमको घूम के देखना है, तो भाई चलो हम भी दिखा देते हैं मेला आपको। और साथ साथ में आप लोगों को मेला दिखाना बहुत ज़रूरी था, तो इसलिए मैं मेले में घूम रही हूँ, आप सब लोगों को दिखा रही हूँ भाई जिस भाई बहन को जिस चीज़ की ज़रूरत हो और ऐसा लगता है कि भाई ये वस्तु मेले में ही मिलती है, इच्छा हो तो अगली बार आप माता रानी के विश मांग के ज़रूर आना। ये देखो बहुत ही बड़ी बड़ी शानदार अच्छी शॉप लगी हुई थी, कुछ भी चीज़ें महंगी नहीं थी भाई, इस चीज़ को मैंने नोट किया है। ये देखो बहुत ही अच्छी अच्छी, जो लोग भी छोटी छोटी शॉप कर रखते हैं, कपड़े वस्तुएं बेच के अपना पेट पालते हैं, उन लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट दिन होता है भाई यहाँ पे मेले में। और जो भाई बहन मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और यहाँ पे देखो बहुत सारे चूड़े की दुकानें थी, हमने खूब इंजॉय किया भाई मेले का। ये यहाँ पे बड़ा झूला था भाई, मैं आपको बता देती हूँ, मैंने इस झूले का कभी इंजॉय नहीं लिया। अगर आप भाई बहनों ने किसी ने इंजॉय लिया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, शर्माना नहीं, क्योंकि मैं पहले बता रही हूँ भाई मैं कभी इसी झूले में नहीं बैठी और मेरी इच्छा भी नहीं होती क्योंकि मेरे को डर लगता है। तो आप भाई बहनों को मेरा वीडियो कैसा लगा वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। प्लीज़ हमारा सपोर्ट करना, वीडियो को शेयर करना और मेले का इंजॉय लेते रहना। सभी स्वस्थ रहना, मस्त रहना और आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना। ये देखो बहुत ही शानदार मेला भाई, बहुत अद्भुत दृश्य। ये देखो मैंने ये शॉप किया था यहाँ पे, और लतिका मेरे को बोल रही थी मम्मी ऐसे सामान लेके हाथ में मत आओ क्योंकि आप मंगती जैसी लगोगी। <laughs> भैया आप कमेंट बॉक्स में बताना कि इतने बड़े मेले के अंदर हम आपके साथ साथ घूमे हैं, आपको कहाँ ऐसा लगा कि हम मांगने वाली जैसी लग रही थी मैं। तो अगर मैं लग रही हूँ तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और माता रानी के दर्शन आपको हमने करवा दिए हैं। और मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye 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 bye. ये देखो भैया हम वापस से बाहर निकल रहे हैं।